नमस्कार पीपी नियूज लाइन के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है मैं हूं इताली सहेगल और प्रस्तुत है आज के समाचार मोदी सरगार ने गुरुवार को एक अहम कदम उठाते हुए जमू कश्मीर में अनसूचित जाती स्सी और अनसूचित जाती एस्टी को आरक्षन का लाप देने के लिए अनुचेद 370 की धारा एक में शंशोधन के लिए आदेक्ष को मंजूरी दे दी है अनुचेद 370 के तह राज जी को विशेश दर्जा हासिल है इस आदेक्ष को मंजूरी के लिए राश्टुपती के पास भेजा जाएगा परधान मंतरी नारेंदर मोली की अदक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में ये फैसला लिया गया इसकी जानकारी वित मंतरी आरुन जेटली ने दी वही जम्मू कश्मीर में बीजिपी के पुर्व मनिस्टर बाली बगत ने भी इस बारे में जानकारी दी और इसमें जो है और 10% जो economically weaker sections के लिए जो recently प्रधान मंतरी जी ने भोशना की ची वो सारे देश को मिलना श्रू हो गया था लेकिन यहां आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर का काम स्थिशन भारात 370 के कारण यहां पे इसको हमें अडॉप्ट करना पड़ता है हम जम्मू कश्मीर के राज़पाल महदय का भी बहुत बहुत आभार विकत करते हैं जिन्हों ने यह जो 10% economically weaker sections का और यह जो restoration of promotion and reservation इस इक्रू को यहां से union cabinet को प्रपोसल देजा और इसको एपरूप किया है आज पाकिस्तान से वापस लोट रहे विंग कमांडर अभिनंदन अटारी बॉर्डर से हुई वतन वापसी वागा वॉर्डर पर काफी लोग भारत की हीरो विंग कमांडर अभिनंदन को देखने के लिए पहुंचे कुपवाडा जिले के बाबागून इलाके में आतंकियों की माजूद्की की सूचना पर गुरुवार देर शाम को कोसो चलाया गया 22 राइश्ट्रे राइफल 92 बटालियन CRPF तथा SOG ने पूरे इलाके को घेर रखा है ताकि घेरे आतंकी अंधेरे का फाइदा उठा कर भाग ना निकले घेरा सक्त होता देक आतंकियों ने फाइरिंग शुरू कर दी जिससे लगबग तेड़ बजे रात मुठ बेड शुरू हो गई सुरक्षा बलो ने दो आतंकियों को मार गिराया इसमें दो जवानों के शहीद होने की खबर है केंदर सरकार ने जमू कश्मिर के अलगावादी संगठन जमानते इसलामी पर वीरवार को प्रतिबंद लगा दिया ये कारवाई संगठन के देश विरोधी और विश्व संग गतिवीदियों से जुड़े होने के कारण गैर कानूनी गतिवीदिया निरोधक अधिनियम के तहत की गई है विकलंग चोग फ्लाई ओवर के नीचे जंडिगर नमबर फोर विलल गाड़ी में लगी आग दमकल विभाग द्वारा मोके पर पहुंच कर आग पर पाया गया काबू प्रत्यदक्षी ने कहा कि अनंतनाग शहर अबिज बियारा और दक्षिन कश्मीर के अने हिस्तों में भी प्रतिबंद लगा दिये गए हैं एक अधिकारी ने इसकी पुष्टी करते हुए कहा कि कानून और वेवस्ता बनाये रखने के लिए एतिहात की तोर पर ये कदम उठाये गए हैं जमू कश्मीर के मेडिकल हेल्थ संस्थानों पर रेड क्रॉस के निशान बनाये जा रहे हैं जब इसकी जानकारी हमने मेडिकल सुप्रिडेंट से लेनी चाही तो उन्होंने कहा कि एक समान्य परिक्रिया है और कितने होस्पिटल है जमू में जिनके उपर ये बनाया जा रहा हैं बाकी इंस्टूशन गो डिरेक्टर साब आराती उनकी बात तो नहीं कर सकती और जो वारे होस्पिटल हैं सिर्नगर कंगन में इंग्रॉच्मेंट हटाने का काम शुरू किया, कंगन में नाला सिंध के साथ अवेद निर्मान को हटाया, स्थानियल लोगों ने इसका जम कर विरोध किया. किसी ने की थी, वो हमने रिमू कर दी है, तो मिन्शालला में आपके मादिम से तमाम यहां के जो हमारे सब डिविजन कंगन के जो लोग हैं, जो नाला सिंध के आसपास रहते हैं, उनको यह घजारिश होगी, कि वो इस आंडरेबल हाई कोट के आर्डर की खिलावदी ना करें हमें शहीदों की कुर्बानियों को नहीं बूलना चाहिए से जंग लड़ रहे हैं, और उस जंग में हमारी काम्याबी होगी हमेशा, और उनकी कुर्बानी जो किसी भी यह जवान की कुर्बानी जाया नहीं होने देंगे हम, हम उनके साथ हैं, उनके हर मोड पे उनके जो गर का दुख सुख है, वो हमारा दुख सुख है, और इसके आने वाले 24 घंटों में मोसम बिगडने के आसार पहाड़ी इलाकों में भारी बरफबारी और मिदानी इलाकों में बारिश की चेतावनी पीपी न्यूस लाइन के आज के अंक में बस इतना ही कल होगी फिर से मुलाकात अब तक के लिए आप देखते रहिए पीपी न्यूस लाइन नमस्कार जरी, so here is Shine and Glow, Laser Aesthetic and Cosmetic Cleaning